इस्टुरेंट्स वन मिनिट इंग्लिज प्रेक्टिस मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ जिसमें हम एक मिनिट का लगबग वीडियो डालेंगे और इसके साथ-साथ में हम बहुत सारे एस्पेट्स देखेंगे किस तरह से हम वोकेबिलिरी को तयार कर सकते हैं वोकेबिलिरी तयार करने के केवल दो तरीके हैं एक है प्रेक्टिस और दूसरा है माइंड मैपिंग अगर आप माइंड मैपिंग कर लेते हैं तो वह वर्ड आपको कभी भूलता नहीं है लेट्स बिगिन एक मैं डेमो दिखा करके दिखाता हूँ आज ठीक है तो देखिए हमारा जो आज का वार्ड है अबस्ते रिछ को ओट देखें तो यहां पर देख्वे एपस बनाना है अगर है इन से दूर रहना होगा इन से दूर रहना होग है इनसे जैसे fast food हो गया, है ना, fast food हो गया, जिसको हम junk food भी बोलते हैं, तो इनसे दूर रहना होगा, इनसे दूरी बना करके रखने होगी, परहेज करना होगा आपको, तो abstinence का मतलब होता है, परहेज करना, परहेज करना, अब इसके बहुत सारे सिनोनिम आ जाएंगे, we can say that, self Daniel, self Daniel बोल सकते हैं, है ना, आप यहाँ पर देखे, अब उसने क्या कर दिया, decade कर दिया, तो we can say that, update, त्याग देना, ठेक है, यानि किसी भी चीज़ को उसने क्या कर दिया, give up कर दिया, है ना, give up बोल सकते हैं, यह छोड दिया उस चीज़ को, so we can say that, leave, हम leave बोल सकते हैं, है अब इसके बहुत सारे और भी सिनोनी मा जाएंगे, जैसे कि कहीं न कहीं, आपने एक वर्ड पढ़ा होगा पहले, abandon, तो we can say that, abandon also, abandon बोल सकते हैं, इसके बाद में, we can say that, step down, from a position, or bar, ठीक है, तो यह जितने भी सिनोनी में, यह सब क्या है, परहेज करना, तो याद रहेगा आपस्टीनेस में, एपस लिखा हुए, इन लिखा हुए से, यानि अब इन से दूर रहना है, यानि हमें परहेज करना है, बेटा के लिए रहना, इसी तरह से हमें, बहुत सारे वीडियो लेकर के आऊंगा, short वीडियो होंगे, फिर बाद में, long वीडियो भी लाएंगे, च एक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं, जैहिन!